प्रश्न एक, शब्दों में लिखें। प्रश्न एक का क, तो इसको शब्दों में लिखना है। तो इधर से गिनते हैं, देखिए इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार। तो हजार कहाँ पे आ रहा है? बारह यहाँ पे आ रहा है दो पे, यानी बारह पे हजार आ रहा है। देखिए इकाई दहाई सैकड़ा हजार यहाँ पे आ रहा है, तो ये दोनों क्या हुआ? बारह, यानी बारह हजार हो जाएगा, बारह हजार। तो इकाई दहाई सैकड़ा हजार और यहाँ पे आ रहा है दस हजार, तो हजार आ रहा है यहाँ पे और दस हजार आ रहा है एक पे, तो बारह हजार हो गया ये। और इकाई दहाई सैकड़ा, सैकड़ा में शून्य है, दहाई में भी शून्य है, तो शून्य को नहीं लिखते हैं, सिर्फ चार लिख देंगे, बारह हजार चार हो जाएगा। शून्य सैकड़ा के जगह पे शून्य आ रहा है और दहाई के जगह पे भी शून्य आ रहा है, तो इसको नहीं लिखेंगे, सिर्फ चार लिखेंगे, यानी बारह हजार चार। तो इकाई दहाई सैकड़ा हजार, हजार आया यहाँ पे, तो ये है बारह, यानी बारह हजार चार। ख, अब इसको कैसे लिखेंगे? तो देखिए इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार, तो हजार कहाँ पे आया? यहाँ पे आया शून्य पे, तो ये दोनों क्या हो गया? सत्तर, यानी सत्तर हजार लिखेंगे, सत्तर हजार। देखिए सत्तर हजार हो गया। इकाई दहाई सैकड़ा हजार, हजार सत्तर पे आ रहा है तो सत्तर हजार हो जाएगा। इकाई दहाई सैकड़ा, सैकड़ा कहाँ पे आ रहा है? सात पे, यानी सात सौ लिखेंगे। सैकड़ा को सौ लिखते हैं, सैकड़ा को सौ लिखते हैं, तो सत्तर हजार सात सौ नब्बे, ये क्या बच गया? नब्बे, तो यहाँ पे लिख देंगे नब्बे, तो सत्तर हजार सात सौ नब्बे, इसको हम शब्दों में लिखेंगे। ग, तो इसको कैसे पढ़ते हैं? इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख। देखिए इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, लाख कहाँ पे आया? एक पे आया, तो एक लाख लिखेंगे, एक लाख, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, तो लाख आया एक पे तो एक लाख लिखेंगे। अब इकाई दहाई सैकड़ा हजार यहाँ पे आ रहा है यानी शून्य है, देखिए दोनों शून्य हजार और दस हजार वाला दोनों शून्य है तो इसको नहीं लिखेंगे। अब यहाँ पे आ जाते हैं तो सात पे सैकड़ा आ रहा है, इकाई दहाई सैकड़ा, सैकड़ा मतलब सौ होता है तो सात सौ लिखेंगे, सात सौ। तो इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, तो एक लाख सात सौ एक, एक बच गया सिर्फ, शून्य एक मतलब क्या हुआ, एक हुआ, तो यहाँ पे एक लिख देंगे तो एक लाख सात सौ एक हो जाएगा शब्दों में। घ, घ में है इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, देखिए इधर से गिनते हैं तो इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, लाख कहाँ पे आया, पाँच पे, तो यहाँ लिखेंगे पाँच, पाँच लाख, पाँच लाख, इकाई दहाई सैकड़ा हजार, हजार कहाँ पे आ रहा है, यहाँ पे हजार दस हजार इन दोनों में आ रहा है तो नब्बे हजार हो जाएगा। देखिए यहाँ पे हजार आ रहा है, ये दोनों मिलके क्या हो गया नब्बे, तो नब्बे हजार होगा। पाँच लाख नब्बे हजार, पाँच लाख नब्बे हजार, पाँच लाख नब्बे हजार, सैकड़ा में शून्य है और दहाई में भी शून्य है तो इसको नहीं लिखेंगे, शून्य को नहीं लिखते हैं, सिर्फ दो लिख देंगे तो पाँच लाख नब्बे हजार दो हो जाएगा, पाँच लाख नब्बे हजार दो। तो इस तरह से प्रश्न एक हल करेंगे। प्रश्न दो अंकों में लिखें तो क में है छियालीस हजार तीन सौ एक। प्रश्न दो का क, क में क्या है छियालीस हजार, देखिए छियालीस हजार तो छियालीस लिख देंगे सबसे पहले, तो छियालीस हजार छियालीस हो गया यहाँ पे, हजार है तो छियालीस हजार तीन सौ एक। अब देखिए सौ के जगह पे तीन है तो तीन सौ है, यानी तीन लिखेंगे यहाँ पे, तीन सौ एक। अब इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार, तो देखिए सैकड़ा के बाद दो अंक होता है तो एक कह रहा है, यानी शून्य एक लिखेंगे, दहाई के स्थान पे शून्य देंगे, क्योंकि दहाई के स्थान पे कोई अंक नहीं है तो वहाँ पे क्या होगा, शून्य होगा। तो छियालीस हजार तीन सौ एक, देखिए इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार, तो छियालीस हजारवें स्थान पे आ गया, छः यहाँ पे हजार आया है, इकाई दहाई सैकड़ा हजार, यानी छियालीस हजार तीन सौ एक, इस तरह लिखेंगे। ख में क्या है, उनतीस हजार चार सौ ग्यारह, उनतीस, उनतीस लिख लेंगे पहले, उनतीस हजार कह रहा है तो उनतीस लिख लेंगे पहले, उनतीस हजार चार सौ, सौ के जगह पे चार है तो यहाँ पे चार लिख लेंगे, चार सौ ग्यारह कह रहा है तो दहाई के स्थान पे एक है, इकाई के स्थान पे भी एक होगा, तो इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार, तो उनतीस हजार चार सौ ग्यारह, उनतीस हजार चार सौ ग्यारह। पाँच लाख बीस हजार उनहत्तर, ग में क्या है, पाँच लाख बीस हजार उनहत्तर, तो देखिए पाँच लाख, पाँच लिख लेंगे पहले, पाँच लाख बीस हजार, अब यहाँ पे बीस लिख लेंगे तो पाँच लाख हजार में क्या कह रहा है, बीस कह रहा है तो बीस लिख लेंगे, बीस हजार उनहत्तर, सैकड़ा में कुछ नहीं है तो शून्य लिखेंगे, फिर उनहत्तर लिख लेंगे। तो देखिए इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, तो पाँच लाख बीस हजार उनहत्तर, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, तो पाँच लाख बीस हजार उनहत्तर। अब देखिए पाँच लाख बीस हजार उनहत्तर में सैकड़ा के जगह पे कुछ नहीं है, ठीक है, सौ, सौ के जगह पे कुछ नहीं है तो वहाँ पे शून्य लिखेंगे। घ आठ लाख आठ, आठ लाख अब देखिए आठ लाख आठ कह रहा है तो आठ लाख आठ, अब आठ लाख के स्थान पे आ गया तो दस हजार के स्थान पे शून्य होगा, हजार के स्थान भी शून्य होगा, सैकड़ा के स्थान भी शून्य होगा, दहाई के स्थान भी शून्य होगा, और इकाई के स्थान पे क्या कह रहा है आठ, तो आठ लाख आठ इस तरह से लिखेंगे। इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, तो आठ लाख आठ, तो इकाई इकाई के जगह पे आठ होगा, दहाई शून्य होगा, सैकड़ा भी शून्य होगा, हजार भी शून्य होगा और दस हजार भी शून्य होगा। ठीक है, क्योंकि आठ लाख आठ कह रहा है तो लाख के बाद पांच अंक होना चाहिए। देखिए एक दो तीन चार पाँच, तो इस तरह से लिख लेंगे, चार तो शून्य दे देंगे, हजार और दस हजार के स्थान पे शून्य रहेगा, सैकड़ा के स्थान पे भी शून्य रहेगा यानी सौ के स्थान पे, और दहाई के स्थान पे भी शून्य रहेगा। तो इस तरह लिखेंगे। अड़ा पच्चीस लाख तीन सौ, अड़ा में क्या है पच्चीस लाख, पच्चीस लाख तीन सौ। अब देखिए लाख में हो गया पच्चीस, तो पच्चीस लाख यहाँ पच्चीस लिख दिए हैं, तीन सौ तो दस हजार के स्थान पे शून्य दिया है, हजार के स्थान पे भी कुछ नहीं है तो शून्य लिखेंगे। फिर सौ के स्थान पे हजार के पहले सौ होता है तो तीन लिख लेंगे। अब तीन सौ कह रहा है, तीन सौ यानी दहाई और इकाई के स्थान पे कुछ नहीं है तो दो शून्य और दे देंगे, तो इस तरह हो जाएगा पच्चीस लाख तीन सौ। देखिए इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख, तो पच्चीस लाख फिर डायरेक्ट सौ पे आ गया, तीन सौ कह रहा है तो हजार और दस हजार के स्थान पे कुछ नहीं है तो शून्य दे देंगे। सैकड़ा के स्थान पे तीन लिखेंगे यानी सौ के स्थान पे, और दहाई और इकाई के स्थान पे कुछ नहीं है तो वहाँ भी शून्य देंगे, तो पच्चीस लाख तीन सौ इस तरह लिख लेंगे। क्या बहत्तर लाख सात हजार, बहत्तर लाख, अब देखिए बहत्तर लाख सात हजार कह रहा है तो बहत्तर लिख लिए। अब लाख के पहले क्या आता है दस हजार आता है, तो दस हजार के स्थान पे कुछ नहीं है क्योंकि बहत्तर लाख सात हजार कह रहा है सीधे, तो यहाँ पे सात लिखेंगे उसके पहले शून्य देंगे, तो सात हो गया हजार के स्थान पे, शून्य हो गया दस हजार के स्थान पे, तो बहत्तर लाख सात हजार। अब सात हजार कह रहा है यानी सैकड़ा के स्थान पे कुछ नहीं है तो शून्य देंगे, दहाई के स्थान पे कुछ नहीं है तो शून्य देंगे, इकाई के स्थान पे भी कुछ नहीं है तो शून्य देंगे, तो बहत्तर लाख सात हजार इस तरह से लिखेंगे। तो इस तरह से प्रश्न दो हल करेंगे।